नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेडिशन रिव्यू और टिप शुरू चनल पर आज हम प्रिमोलूट एन टाब्लेट के बारे में पूरी जान कर लेने वाले हैं प्रिमोलूट एन टाब्लेट का मुक्केतो प्योग माशक दर्म से जुड़ी समशाओ को धूर करने के ली के आ जाता है आई ये इस टाबलेट के बारे में आतीक विस्तार से जाएंते हैं यह टाबलेट का इसे काम करती है, कहा इस्तेमाल होती है इस टाबलेट के क्या benefit से, क्या side effects से इस टाबलेट से जुड़े सबी सावलों की जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो वीडियो को आके तक दरूर देखे जाएडस काडिला कंपणी की 10 टाबलेट की यह स्टिप आपको 57 रुपए में डॉक्टर के परची पर किसी भी मेरिकर स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगी बात करते हैं इस टाबलेट में मुझुद कंटेन के बारे में परेमुलिट यहन टाबलेट में नौर इसी रस्टेरान आसेट 5MG यह कंटेन समस्टे इसमें मुझूद नौर इससे रस्टेरान यह यह सिंतेजिक प्रोजेस्तरामे यह प्राकूर्तिक प्रोजेस्तरान की प्रभाव का आनूकरन करके काम करता है यह गर्बाशे की लाइनिंग के विकास और ख्षे को नियंद्रित करने में मदद करता है इस प्रकार यह महावारी से संब्धित समश्यों का इलाज करता है बात करते हैं यह स्टाबिट के उजिस की डॉक्टर शेकन के समश्या में इस्तमाल करते है इसका उप्योग महावारी में ज्यादा ब्लीडिंग वनी की समश्या दूर करने के लिए किया जाता है और साथी प्रियर्ड या फिर महावारी में दर्द वनी के समश्या दूर करने के लिए डॉक्टर इस्टाबिल के इस्तमाल करते है और साथी premenstrual syndrome की समश्या, महाशिक दर्मका न आना और साथी endometriosis की समश्या दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस टाबलेट के इस्तमाल करते हैं बात करते हैं इस टाबलेट से ओने वाले साइड़ पेक की इस टाबलेट में में जुद कंटेंट से आलर्जी है तो आपको साइड़ पेक हो सकते हैं इस बताये गए साइड़ पेक समस्या तो तुरों डॉक्टर से संपर करें इस टाबलेट से आपको सिर्दर्द, चक्कर आना, स्तन कोमलता, मिचली आना, यह निमेदाग, उल्टी और पेट में क्रैम्प यह साइड़ पेक हो सकते हैं बात करते हैं इह टाबलेट लेने से पहले आमें क्या-क्या साउधनिया लेनी चाहिए इदे आपको इस टाबलेट में मुझुद कंटेंट से आलर्जी है या फिर कोई साइड़ पेक्स महसूस होते है तो इस टाबलेट के इस्तमाल ना करें इदे आपको इवर मेरिशिन ले रहे हो तो उसके बारे में डक्टर को ज़रूर इंप्रम करें ताकि आपको ओर डोस्या या फिर ड्रुग इंट्रेक्शिन ना हो इदे इस टाबलेट के इस्तमाल गर्वोती माईला या फिर स्तनपन करने वाईली माईला को करना हो तो गान अकुलाजिस की सला जरूर ले उसके बाद इस टाबलेट के इस्तमाल करें आप अपने समस्या और रेज बता कर इस टाबलेट का डोस आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस चेपूत ले याद रखे दोस्तो हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है इसलिए रोगी किस्तिती, रोगी के आयू और अन्यकारणों के आधार पर इस टाबलेट का डोस आलग हो सकता है इसलिए इस टाबलेट का इस तुमार डॉक्टर के शालग के अनुसर करें दोस्तो हर आपको इस वीडियो से हेलफूल इनपर्मिशन मिलेओ तो वीडियो को लाइक करें और मेडिशन द्रिव्यू और टिप्स वीडिव चलनक को सब्स्क्राइब करें और साथी बेल वाक अंद बाई ताके आपको आगे आने वाले वीडियो की नोटिप्रिकेशन मिलती रहे यहोई वीडियो देखने के लिए धन्यवाद